देव भूमी उत्राखंड में घूमने की 10 सबसे अची जगा के बारे में जहां पर आप अपने परिवार और दोस्तों के साथ छुटियों का अनंद लेने जा सकते हैं भारत का एक बहतर सुन्दर और लोगप्रिय राज्य उत्राखंड जो हिमाले के पास इस्तित एक ऐसा परवत अस्थल है जिसे देव भूमी भी कहा जाता है हिमाले के खुबसूरती के साथ साथ है यहां प्राचीन मंदिरों का भी आनंद ले सकते हैं यहां आप वाइट वाटर रॉप्टिंग माउंटिन बाइकिंग जैसी खुबसूरत खेलों को भी आप विजेस कर सकते हैं उत्राखंड में घूमने की जगह रिशिकेश उत्राखंड राज्य का एक लोगप्रीय अस्थल रिशिकेश जो एक प्राचीन सहर होने के साथ साथ हिंदू के लिए एक पवित्र अस्थल हैं पवित्र गंगनदी के तट पर यह शहर हिमाले की तलहटी में बसा हुआ हैं यह लोगप्रीय शहर अत्यांत लोकीक और अनुपम सौंदर या समेटे हुए हैं इस पवित्र और प्राचीन अस्थल की अनेकों कथाए पुराणों से जुड़ी हुई हैं कथाओं के अनुशार समुंदर मंथर से निकला बिस भगवान सीव ने इसी अस्थल पर गरहाण किया था रिशी केस एक ऐसा पवित्र अस्थल है जहां पर परियाठक धार्मिक अस्थल अधभूद वतावरण के साथ साथ एडवेंचर एक्टिवीटी का भी भरपूर आनंद ले सकते हैं इस पवित्र अस्थल को वर्ल्ड योग कैपिटल भी माना जाता हैं जिस बजा से यहां विदेशु से भी लोग आते रहते हैं यहां की लोग प्रिय सुन्दर्ता देखने के साथ एडवेंचर वाइट वाटर रॉप्टिंग, फ्लाइंग बॉक्ष मांटेन बैकिंग, बंजी जंपिंग और योग किरियाई सीखने के लिए लोग बिदेश से भी प्रेटन के लिए आते रहते हैं दोस्तो आज मैं उत्राखंड के दस जगा के बारे में बताने वला हूँ जिसमें रिशी केस का नाम पहले नमर प्याता है जिसके बारे में मैंने आपको बता दिया उत्राखंड का दूसरा दरसनिय अस्थल हरिद्वार हरिद्वार भारत के साथ पवित्र सहरों में से एक उत्राखंड राज्य की गढ़वाल छेतरे में गंगा के किनारे पर इस्थित एक सुंदर प्राचीन सहर है हरिद्वार का शाबदी कर्थ भगवान का वासजा भगवान निवास करते हैं हरिद्वार एक ऐसा सहर है जो आश्रम, मंदिर और संकिन सहरों में समरिध हैं गंगा नदी में लाखो लोग अपनी अस्था के साथ मन को बवित्र करने के लिए गंगा असनान करने के लिए आते हैं दुनिया का फेमस कुम मेला हर बार 12 साल में एक बार हरिद्वार में आयोजित किया आता हैं तिर्थ अस्थल और परेटन अस्थल के संगम के साथ हरिद्वार उत्राखंड के दस खूबसूरत अस्थलों में से प्रमूख हैं उत्राखंड का तिसरा लोग प्रिय जगा नैनीताल यहां बर्फ से ढगे पहाड और उनके सुन्दर परिवेश को देखकर हर कोई मंत्र मुग्द हो जाता है नैनी ताल में झीलों से गिरती जलधारा, ताजी हवा चारो तरफ देवदार जैसे पेणों से घीरे घने जंगल, परवत की चोटियों से सुर्योदय का अद्भुत द्रिश्य, भारी संख्या में परिटक साल भर आते रहते हैं प्राकृतिक बतावरण के साथ साथ यहां की सांस्कृतिक और समाजिक बतावरण में भरपूर विनम्रत स्वभाव अस्थानिय लोग मिलेंगे, जिनकी सब्दों की मिठास और खातिरदारी आपको पल भर में दिवाना बना देगी उत्राखंड की चौती खोब सूरत जगा केदारनाथ, केदारनाथ मंदीर चार धाम में से एक हैं उत्राखंड में हिमालय परवत के बीच इस्तित, केदारनाथ मंदीर भगवान सीव को समरपित हिंदू का सबसे बड़ा पवित्र तिर थस्तल हैं किदारनाथ पहाडों के बीच में इस्तित मुख्य तिर्थ यात्रा का किंद्र हैं जहां भगवान सीव के जियोति लिंगों के अस्थापना किया गया हैं। किदार घाटी पुरी तरह से बर्फ में ढकी हुई होती हैं। मासूरी की खूबसूर्ती बादियों और पहाडों की सुन्दर्ता का अध्वुद्रिस्य प्रस्तुत करती हैं। मासूरी जिसकी सुन्दर्ता और यहां के हरे बरे पहाडों को देखने के लिए दुनिया भर से पर्याटक आते रहते हैं। और यहां की प्राकृतिक सुन्दर्ता उनको मंत्र मुग्द कर देती हैं। प्राचीन गुफाय, सुर्यास्त का अध्वुद्रिस्य के साथ हरे भरे पहाडों को भी देख सकते हैं। ऐसे में दोस्तों हमने उत्राखंड के कुछ जगहों के बारे में बताया हैं। इन जगहों के बारे में जानकर आपको कैसा लगा मुझे कॉमेंट करके जरूर बताएं। और हाँ ऐसे ही आगे वीडियो देखने के लिए एसके में सकाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।